एकावली और एकवेर का विवहा व्याजची कहते हैं यश्योवती कलावती के वद के बाद शीग्र ही एकावली के पास आप पहुची उसके मन में असीम आनंद भरा था उसने मधुरवानी में एकावली से आश्योर योक्त वचन कहा सकी इधर पधारो देखो ये दानव महभाग एकवेर के प्रयास से सदा के लिए सो गया ये बड़ी बुद्धिमान पुरुश हैं उन्होंने बड़ी कठनाई भरी हुई लड़ाई लड़ी है इस समय विराजा एकवेर अतिन्त थक जाने के कारण बाहर द्वार पर ही विराज नहीं हैं उनके मन में तुम्हें देखने की प्रतिक्षा लगी हुई है कारण तुम्हारे रुप और गोणों की बात वे सुन चुके हैं राजकुमारी उन परम सुन्दर राजकुमार को देखने की किरपा करो इन परम राजकुमार से तुम्हारे विशे में गंगा के तठपर मैं बात कर चुकी हूँ बाच्चीत के प्रभाब से ही वे तुम पर पूर अनरुक्त हो गए हैं और तुमको देखने के लिए अते अंद्वुस सुखें यश्यो बाते के बात सुनकर राजकुमारी एकावली के मन में जाने की बात तो जच गई पर अभी वै कुमारी थी अते भैसे गवरा उठी उसके मन में पर्याप संकोच था उसने सोचा मैं एक कुमारी कन्या कैसे राजकुमार का मुख देखूंगी यो वै साधवी चिंता में व्यस्त हो यश्यो बती को साथ लेकर पालकी पर बैठी और चल दी वै द्वार पर पहुँच गई उसका मुख दास था मैली साधी पहनी थी विशाल नित्रों वाली राजकुमारी आ गई ये देख कर राजकुमार एक वीर ने उनसे कहा तनवंगी दर्शन दो तुम्ह देखने के लिए मेरे नित्र प्यासी ही एक वीर अत्यांत आतुर थे और एकावली लज्जा से गड़ी जा रही थी ये देख कर नीत की कून जानकार तहश्रिष्ट पुर्श्यों के मार्ग का अनसरन करने वाली यश्यवती ने एक वीर से कहा राजकुमार इसके पिता भी इसे तुम्ही को देना चाहते ही ये राजकुमारी तुम्हारे अदीन होगी और इसके साथ तुम्हारा मिलन होगा ये निश्चित है किंतु राजेन कुछ समयत की प्रतिश्चा करके तुम पहले इसके पिता के पास पहुचानी की विवस्ता करो इसके पिताही वैवाहिक विधी संपन करके तुम्हारे साथ इसका विवा कर देंगे यश्युवती की बात भरमातमय एकवीर ने सत्यमाल ली अता यश्युवती और एकावली को साथ लेकर विसेना सहित राजा रैव्य के इस्थान पर गए पुत्री के आने का समाचार सुनकर रैवे प्रेम पूर्वक मंत्रियों के साथ उनकी अगवानी के लिए आगे बढ़ी बहुत दिनों के पश्चात मलें वस्तर धारन करने वाली वे पुत्री उन्हें द्रिश्टि गुचर हुई फिर यश्योवती ने विस्तार पुर्वक सभी बातें अपनी पिता को बतलाईं तदनंतर एक वीर और राजा रैवे का परस परमिलन गुआ राजा उन्हें लिखकर अपनी घर पदारी शुम हुरत में विवा का आयोजन किया गया विधी पुर्वक पाणी गिर्हन संसकार संपन्न कुआ दहेच देकर राजा ने भली भाती एक वीर का संबान किया तब पच्चात कन्या को विधा कर दिया साथ में ये शोवती को भी बेच दिया इस प्रकार विवा हुजाने पर महराज एक वीर के हर्ष की सीमाना रही जब वे अपने भवन पर पहुँचे अपने इसी भार्या एक वाली के साथ रहकर भात भात के भोग भोगने लगी उन्होंने एक वाली के गर्व से एक पुत्र उत्पन्न किया जो क्रतिक पुत्र उत्पन्न किया जो क्रतवीर नाम से विख्यात हुए उन्हीं क्रतवीर के पुत्र कार्तवीर हैं इस पिरकार मैं स्वशावली का वर्ण कर चुका